हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में फिर से हम एक बार बात करेंगे अवध विश्वविद्यालय b.Ed 2nd year के थर्ड पेपर की। और थर्ड पेपर में आपने देखा कि हमने पिछले दो वीडियोस में, इस वीडियोस में हमने देखा पेपर थर्ड के फर्स्ट यूनिट के बारे में, यानी कि जो भी हमारा बौद्धकालीन, मुस्लिमकालीन और वैदिककालीन शिक्षा के बारे में था, तो इसके बारे में हमने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे थे। दूसरे वीडियोस में हमने देखा 1813 ईस्वी के आज्ञा पत्र से लेके वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन ईस्वी तक, और इस बीच में जो भी विवाद हुआ, प्राच्य पश्चात विवाद, उसके कारण, उसका हल, मैकाले का विवरण पत्र, तो इन सारी चीज़ों को हमने इन दो वीडियो में डिस्कस किया है। ठीक उसी प्रकार से इस वीडियो में हम देखेंगे आपके थर्ड पेपर की फोर्थ यूनिट की। थर्ड यूनिट थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, उसको हम देखेंगे जरूर, लेकिन अभी हम फोर्थ वीडियो को, फोर्थ यूनिट को देखेंगे, क्योंकि फोर्थ यूनिट बड़ा आसान है, एक निबंध लिखने की तरह से है। क्योंकि इसके जो तो आप इसकी जो, अ, सिलेबस देखेंगे तो इन सिलेबस में आपके चार पॉइंट है। चार पॉइंट में पहला क्या है, एजुकेशन टू लिव टुगेदर, मतलब एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था जो आपको ये सिखाती हो कि समाज में एक साथ कैसे रहना है, समाज को एक साथ लेके आगे कैसे बढ़ना है। आपके चाहे वो समाज का कोई परिवार भी एक समाज का हिस्सा होता है, परिवार में एक साथ कैसे रहना है, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ कैसे रहना है, तो एजुकेशन टू लिव टुगेदर। अगर आप दूसरे पॉइंट की बात करेंगे तो, अ, peace education, शांति शिक्षा की बात की जाती है कि समाज में कैसे शांति स्थापित करना है। तीसरा inclusive education, समावेशी शिक्षा, एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था जहाँ पे हर एक प्रकार के बालक बालिकाओं को पढ़ने की सुविधा दी जाए। और last but not the least एक पॉइंट और इसमें है, वो है जेंडर इशू, यानी कि लैंगिक असमानता है। लैंगिक मतलब जेंडर के आधार पर कितनी समस्याएं होती हैं हमारे देश में, हमारे समाज में, उसके आधार। तो दोस्तों ये च-, जो चारों पॉइंट है वो सामान्य साधारण पॉइंट है जिस पे आपको अपनी राय रखनी है और इससे संबंधित जो प्रश्न पूछे जाएंगे उसका आपको जवाब देना है। तो आइए इसी वीडियो में हम वन बाय वन करके इन सारे पॉइंट्स को देख लेते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही, अ, अच्छा पॉइंट्स है, आप इससे जुड़े हुए हैं, ये सामाजिक पॉइंट है और आप इसको जानते हैं और आप अपने शब्दों में इसको लिख सकते हैं। तो आइए ज़रा एक कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं, कुछ शब्द देख लेते हैं कि किस प्रकार से आपको बना के लिखना है, कैसे हेडिंग लिखना है, और फिर इस वीडियो को हम ख़त्म करें। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं एक पॉइंट के साथ, वो है peace education. ठीक है, peace education से शुरू करेंगे, शांति शिक्षा। तो शांति शिक्षा के नाम से ही आपको पता है कि शांति शिक्षा मतलब एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था जो समाज में शांति की बात करती हो, देश में, दुनिया में, समाज में शांति की बात करती हो, अहिंसा की बात करती हो, सबको एक साथ लेके चलने की बात करती हो। क्योंकि अहिंसा से, अहिंसा क्योंकि अशांति से जब हिंसा होती है तो सबका नुकसान होता है, तो इन्हीं सब चीज़ों के। तो चलिए हम शुरू करते हैं शांति शिक्षा के बारे में।
मतलब यही होता है। देखिए, शांति शिक्षा स्वयं दूसरों और प्रकृति पर्यावरण के साथ सद्भाव में रहने के लिए मूल्यों, ज्ञान, दृष्टिकोण, कौशल और व्यवहार प्राप्त करने की प्रक्रिया है। ठीक है, peace education is the process of acquiring values, knowledge, attitude, skills and behaviour in To live in harmony with the one self, others and natural environment. ठीक है, शांति शिक्षा क्या है भैया? शांति शिक्षा स्वयं दूसरों और प्रकृति पर्यावरण के साथ सद्भाव से रहने, मूल्यों, ज्ञान, दृष्टिकोण और कौशल और व्यवहार प्राप्त करने की प्रक्रिया है। आसान से शब्दों में आप कहें तो शांति शिक्षा क्या है? शांति शिक्षा वह शिक्षा है जो शांति, प्रेम, सद्भाव, अहिंसा तथा न्यायप्रिय समाज का निर्माण करती हो। तो ये हो गई शांति शिक्षा के बारे में। अब शांति शिक्षा की परिभाषा देख लेते हैं। देखिए, डॉक्टर मर्सी अब्राहम ने कहा था कि शांति शिक्षा शांतिप्रिय लोगों के लिए शिक्षा है, ठीक है, जो इस पृथ्वी पर शांति कायम करने के योग्य होंगे। यह विशेषतः भावात्मक शिक्षा है, धार्मिक शिक्षा है, साथ ही साथ स्वयं में शिक्षा है। इसी प्रकार से के एस भारद्वाज ने कहा था कि शांति शिक्षा एक कार्यक्रम व प्रक्रिया है जिससे लोगों के अंदर क्या होता है, जिससे लोगों के अंदर खास तौर पे नवयुवक तथा प्रौढ़, ठीक है, जो नौजवान व्यक्ति है, जिससे लोगों में शांति के मूल्यों की सराहना, समझदारी की भावना का विकास किया जाता है। यह वह तैयारी है जिसे सामुदायिक जीवन को न्यायप्रिय, व्यवस्थित तथा सामंजस्यपूर्ण बनाया जा सकता है। समाज, समा, सम, सामुदायिक जीवन मतलब हर एक प्रकार के एक सामायिक सामुदायिक जीवन को न्यायप्रिय बना सकते हैं, व्यवस्थित तथा सामंजस्यपूर्ण बना सकते हैं। तो ये हो गई शांति शिक्षा की परिभाषा, ठीक है। अब आइए शांति शिक्षा का उद्देश्य, अब जब पूरे समाज में शांति स्थापित हो जाएगी तो इसका उद्देश्य क्या है, इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा ये होगा कि जो भी नवजीवन नवयुवक हैं या फिर एक समाज में क्या होगा, शांति के आध्यात्मिक मूल्यों का विकास होगा, ठीक है, जिससे उनके उनमें आंतरिक शक्ति या मन के प्रति शांति प्राप्त हो सकेगी। शांतिप्रिय मानव के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण का विकास हो जाएगा। मानव जीवन में शांति के जो मूल्य है ना, वो समझ में आ जाएगी कि शांति कितनी अच्छी चीज़ है। बच्चों में उपयुक्त अनुपयुक्त न्याय अन्याय में विशेष जागरूकता विकसित हो जाएगा कि क्या सही है, क्या गलत है, क्या न्याय है, क्या अन्याय है, ठीक है। छात्रों में अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना और भारत भ्रातृत्व का विकास होगा। शांति मतलब ऐसा नहीं कि किसी को मारने पीटने ऐसी चीज़ें नहीं रहेंगी, एक, एक भ्रातृत्व का विकास होगा, ठीक है। युद्ध, हिंसा, संघर्ष आदि से क्या परिणाम होते हैं, कितने नुकसान होते हैं। अब जैसे रसिया यूक्रेन के युद्ध में पूरे देश की इकोनॉमी ख़राब हो गई है, खासतौर पे हर एक देश के करेंसीज पे बड़ा असर पड़ा है। भारत के भी करेंसी रुपये में भारी भारी गिरावट हुई है। तो ये क्या है, युद्धों के परिणाम है। तो इन सब चीज़ों के बच्चों को बताना है और उनसे अवगत कराना है, उनसे सतर्क करना है। छात्रों को परिवार, देश तथा विश्व में शांति कायम रखने की भूमिका के प्रति जागरूक करना है। तो ये हो गया शांति शिक्षा के उद्देश्य। अब शांति शिक्षा के पाठ्यक्रम अगर आपसे सवाल पूछता है तो शांति शिक्षा के पाठ्यक्रम कैसे होते हैं, अपने पाठ्यक्रम को कैसे बनाएंगे कि बच्चों के अंदर एक शांति शिक्षा की भावना और शांति देश के प्रति आएगी। तो देखिए, प्राथमिक स्तर पर देखो, जीवन के जो नैतिक मूल्यों से संबंधित कहानियाँ हैं ना, उन्हें बताया जाए, उनकी कविताएं सुनाया जाए, उनको उनके नाटक करके दिखाया जाए कि किस प्रकार से शांति जरूरी है, ठीक है। और बच्चों को ये भी सिखाया जाए कि विभिन्न धर्म, क्षेत्र और संस्कृति को आप सम्मान करें, वो भी इसी देश का हिस्सा है, उनके साथ आप अच्छे से रहें।
जूनियर स्तर पर, अब जूनियर स्तर पर थोड़े बच्चे बड़े होंगे तो बताइए कि Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru, Vinoba Bhave, Abraham Lincoln, Martin Luther, Karl Marx, Nelson Mandela, Mother Teresa, Jesus Christ, Gautam Buddha, इन सब की जीवनियों के बारे में बताइए कि किस प्रकार इन्होंने शांति और अहिंसा के मार्ग पर चल पर चलकर विश्व में अपना नाम रोशन किया, विश्व के उच्चतम शिखर पर पहुँचे। और आपको ये बताना है कि इस्लामी धर्म, हिंदू धर्म, इस्लाम धर्म ये किस प्रकार से शांति चीज़ों को बढ़ावा देती है, किस प्रकार से ये अहिंसक बातें बताती हैं और किस प्रकार से बताती है कि आप एक धर्म से दूसरे धर्म का सम्मान करें। तो जूनियर स्तर पर आप बताएंगे। और अगर हम हाई स्कूल स्तर की बात करें तो शांति की अवधारणा क्या होती है, शांति का महत्व, परिवार, समाज तथा विश्व में शांति कायम करने के साधन, संयुक्त राष्ट्र जो भी हमारी जो राष्ट्रीय संस्थाएं हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ, यूनेस्को, रेडॉक्स, स्काउट एवं गाइड, इन सब के माध्यम से हम बच्चों के अंदर एक शांति की भावना का विकास करेंगे।
दोस्तों आपने शांति शिक्षा के बारे में देखा, हम एक और पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं बिल्कुल आसान से शब्दों में, वो है inclusive education यानी कि समावेशी शिक्षा। समावेशी शिक्षा का मतलब क्या होता है पहले इसको समझ जाइए, फिर हम चलेंगे थियरी पे। तो समावेशी शिक्षा का मतलब होता है कि ऐसी शिक्षा व्यवस्था, एक ऐसा क्लासरूम, एक ऐसा पाठ्यक्रम और एक ऐसा स्कूल और एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था, शैक्षिक संस्थान जो सबके लिए अच्छा हो, समावेशी हो, जब सबको एक साथ लेके चलती हो। इसमें कहने का मतलब देखिए, हम एक सामान्य बालक हैं, मतलब हमारे, हमारे अगर हमारे हाथ पैर सही सलामत है तो हम सामान्य बालक हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके हाथ या पैर वो नहीं सही होते, तो हम उनको विशिष्ट बालक कहते हैं, मतलब स्पेशल चाइल्ड कहते हैं। और एक और वर्ड यूज करते हैं चैलेंजिंग, फिजिकली चैलेंज। देखिए वो कोई उनका पाप नहीं है, वो कोई उनके साथ कोई समस्या नहीं है। हम एक सामान्य बालक हैं, हम कहीं दौड़ सकते हैं हम आसानी से, लेकिन उनको दौड़ने में एक चैलेंज होगा, एक चुनौती है उनके दौड़ने में, और वो, वो उनका फिजिकल, फिजिकली चैलेंज होना, उनका हैंडीकैप होना कहीं भी ये नहीं दर्शाता कि वो कमज़ोर हैं। नहीं, कमज़ोर नहीं है, वो चैलेंज उनको एक अलग से चैलेंज फेस करना पड़ेगा, इसलिए हम उनको फिजिकली चैलेंज कहते हैं, ठीक है। तो कभी भी ऐसे छोटी भावना या हीन भावना से उनको नहीं देखना चाहिए किसी भी ऐसे बच्चे को जो फिजिकली चैलेंज हो। देखिए उसके पास एक, एक अलग चुनौती है जिससे वो जूझ रहा है, मतलब है वो हमारे जैसा ही। तो समावेशी शिक्षा ये कहती है कि ऐसी शिक्षा व्यवस्था जहाँ पे सामान्य बालक के साथ साथ विशिष्ट बालक, सामान्य साथ बालक के साथ स्पेशल चाइल्ड और सामान्य बालक के साथ साथ फिजिकली चैलेंज बालक भी एक साथ मिलकर पढ़ते हो, तो इस शिक्षा व्यवस्था को हम समावेशी शिक्षा व्यवस्था कहते हैं। और हमारी समाज, हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है वो समावेशी शिक्षा व्यवस्था है, इसमें कोई भेदभाव नहीं होता कि आप अगर फिजिकली चैलेंज हो या फिर आप विशिष्ट बालक हो तो आप नहीं पढ़ सकते। ये होता है समावेशी शिक्षा। तो आइए देखते हैं समावेशी शिक्षा के बारे में अर्थ और इसको और क्या-क्या लिख सकते हैं।
समावेशी शिक्षा यानी कि inclusive education, जैसा कि मैंने बताया, ये शिक्षा का क्या अर्थ होता है? ये शिक्षा का अर्थ होता है कि एक ऐसे शिक्षा जहाँ पर सामान्य बालकों के साथ साथ विशेष क्षमता वाले बालक को भी एक ही कक्षा में बैठाकर शिक्षा दी जाए, उसे समावेशी शिक्षा कहते हैं। समावेशी शिक्षा द्वारा सर्वप्रथम छात्रों की बौद्धिक शैक्षिक स्तर की जांच की जाती है, तत्पश्चात उन्हें दी जाने वाली शिक्षा निर्धारित की जाती है। पहले हम चेक कर लेंगे कि उनकी बौद्धिक क्षमता क्या है, उनकी बौद्धिक स्किल्स क्या है, वो कितना चीज़ों को समझ पा रहे हैं, ठीक है, और वो कितना चैलेंज है। तो एक बार जब उनके शैक्षिक स्तर निर्धारित हो जाएंगे फिर हम उनकी शिक्षण प्रक्रिया को आगे बढ़ाएंगे। इस पिक्चर के माध्यम से समझिए कि ये कितना बेहतरीन और कितना अच्छा क्लास है, जहाँ पे हर एक प्रकार, चाहे आप फिजिकली चैलेंज हो या फिर आप सामान्य बालक हो या विशिष्ट बालक हो, आप एक कक्षा में एक साथ बैठ के पढ़ेंगे। वास्तव में यही क्लास की इस क्लास को हम समावेशी शिक्षा क्लास कह सकते हैं और इसी शिक्षा प्रक्रिया को हम समावेशी शिक्षा कह सकते हैं। अब कुछ परिभाषाएँ देख लेते हैं। स्टीफन एंड ब्लैकहर्ट के अनुसार उन्होंने कहा था कि शिक्षा का मुख्य धारा का अर्थ बाधित बालकों की सामान्य कक्षाओं में शिक्षण व्यवस्था है। देखा, बाधित बालक का सामान्य बाल कक्षाओं में शिक्षण व्यवस्था करना है। यह समान अवसर देता है, ठीक है, मनोवैज्ञानिक सोच पर आधारित है, मतलब समान अवसर मनोवैज्ञानिक। अगर हम मान लीजिए जो फिजिकली चैलेंज बच्चे हैं उनको एक पल के लिए अलग कर देते हैं, उनको मानव मनोवैज्ञानिक कितना दबाव लगेगा, उनको लगेगा कि यार हम इस हम हम किस किस पाप के साथ हुए, हमें कोई अपने साथ मिला ही नहीं रहा। तो ऐसी बात नहीं है, जब हम एक साथ बैठा के पढ़ाएंगे तो ये मनोवैज्ञानिक तौर पे उनको बड़ी सकारात्मक सोच देगा, जो व्यक्तिगत योजना के द्वारा उपयुक्त सामाजिक मानवीकरण को अधिगम में बढ़ावा देती है। ऑब्वियस सी बात है। देखिए यरसेल ने क्या कहा था कि समावेशी शिक्षा में के कुछ कारण योग्यता, लिंग, प्रजाति, जाति, भाषा, चिंतन का स्तर, सामाजिक और आर्थिक स्तर, विकलांगता, व्यवहार या धर्म से संबंधित होते हैं। इन्होंने कहा था रसेल ने समावेशी शिक्षा मतलब सबको एक साथ लेके पढ़ने की बात। अब आइए, अब जब हम एक समावेशी शिक्षा की व्यवस्था करते हैं तो उसकी विशेषताएं क्या होगी? उसकी विशेषता भी तो यही हो गई ना कि समावेशी शिक्षा में जो प्रतिभाशाली हैं, कमज़ोर है, हर बालक हैं, वो एक साथ मिलकर पढ़ेंगे और ये सबके लिए होता है। समावेशी शिक्षा द्वारा शारीरिक रूप से बाधित बालक को भी सामान्य बालकों के समान महत्वपूर्ण समझे जाते हैं, कोई उनमें ऐसा नहीं है, कोई कमी नहीं है। यह शिक्षा विशिष्ट बालकों को आत्मनिर्भर बनाती है। विशिष्ट बालक मतलब फिजिकली चैलेंज बालक को आत्मनिर्भर बनाती है, जिससे वह समाज के अन्य लोगों की तरह अपना जीवन यापन कर सके, ठीक है, यही तो विशेषता है। यह समाज में अपंग तथा सामान्य बालकों में के मध्य स्वस्थ सामाजिक वातावरण तथा संबंध बनाने के सहायक होते हैं कि मतलब वो भी तुम्हारा दोस्त है, वो भी तुम्हारा भाई है, वो भी तुम्हारे साथ ही रहने वाला और ये तुम्हारे जैसा ही बच्चा है, कोई इसमें अंतर नहीं है। तो इस प्रकार से क्या होता है, एक कि दोनों के मध्य में एक बेहतरीन वातावरण का निर्माण होता है, एक बेहतरीन समाज की निर्माण होती है। इस शिक्षा के अंतर्गत शारीरिक रूप से बाधित बालक तथा सामान्य बालक साथ साथ कक्षा में शिक्षा ग्रहण करते हैं, ठीक है। अब समावेशी शिक्षा के सिद्धांत देख लीजिए तो समावेशी शिक्षा का सिद्धांत यही है कि व्यक्तिगत रूप में थोड़ी सी भिन्नता होगी लेकिन फिर भी सामान्य होंगे। अच्छा, माता पिता द्वारा सहयोग प्रदान करना ये भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सबसे पहले तो माता पिता ही अपने बच्चे को फिजिकली और इमोशनली स्ट्रांग बनाएंगे, ठीक है। और भेदभाव रहित शिक्षा होती है, ठीक है, इसकी इसको कोई भेद नहीं करना है आपको। विशिष्ट कार्यक्रम द्वारा शिक्षा मतलब जो विशिष्ट बालक है ना, उनकी शिक्षा के लिए कुछ अलग से कार्यक्रम आपको करने पड़ेंगे जो उनके अध्ययन के लिए, जो उनके सीखने के लिए सहायक होंगे। और last point but not the least point, वातावरण नियंत्रण पूर्ण होना चाहिए। कोई ऐसा ना हो कि बच्चे भी उनसे भेदभाव करते हों, एक ऐसा वातावरण बनाया जाए जो नियंत्रण पूर्ण हो और उनको एक अच्छा और सामान्य अवसर और मौका दे उनको सीखने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों
तो दोस्तों आपने समावेशी शिक्षा के बारे में देखा। अब एक अगला पॉइंट है लैंगिक असमानता या लैंगिक विभेद या लैंगिक इश्यूज, जेंडर इश्यूज। अब लैंगिक असमानता का मतलब सीधा सा यही है कि किसी को उसके लिंग के आधार पर, उसके जेंडर के आधार पर विभेद करना, अलग करना, असमानता दिखाना। और ये हमारे समाज की एक गलत प्रवृत्ति है कि आज, आज भी हम थोड़ा सा फ़र्क करते हैं लड़का और लड़की में या फिर महिला पुरुष में, एक जेंडर अनइक्वालिटी है। तो इसी का ये हमें पढ़ना है। अब सवाल कुछ भी पूछ सकते हैं कि जेंडर अनइक्वालिटी से आप क्या समझते हैं, उसके कारण क्या है, या फिर उसके समाधान कैसे कर सकते हैं, या फिर उसका किस प्रकार से समाज पे प्रभाव पड़ता है। तो ये बहुत ही असाधारण टॉपिक है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको लिख सकते हैं, मगर फिर भी हम एक पॉइंट देख लेते हैं कि लैंगिक असमानता के बारे में आपको लिखें तो कैसे लिखेंगे, ठीक है।
जेंडर इशू के बारे में कि ये क्या होता है वास्तव में। देखिए लैंगिक असमानता क्या है, इसका तात्पर्य है कि लैंगिक आधार पर महिलाओं के साथ भेदभाव, ठीक है। अब परंपरागत रूप से समाज में महिलाओं को कमजोर वर्ग के रूप में देखा जाता है। वे घर और समाज दोनों जगहों पर शोषण, अपमान और भेदभाव से पीड़ित होती हैं। महिलाओं के खिलाफ भेदभाव दुनिया के हर जगह पर प्रचलित है। तो यही लैंगिक असमानता है। अब लैंगिक असमानता के कारण क्या होता है? सबसे पहले कारण है कि संकीर्ण सोच, एक छोटी सोच, छोटी विचारधारा कि अरे तुम लड़कियों के क्या कर लोगी, लड़कियों को क्या पढ़ लोगी, बनाना तो तुम्हें रोटी है, करना तो तुम्हें चूल्हे चूल्हा चौका ही है, बेलना तो तुम्हें रोटी। तो इस प्रकार की छोटी सोच होती है, वो लैंगिक असमानता का कारण बनती है। परंपराएं और मान्यता, परंपराएं और मान्यता में लिखिए जैसे कि बेटा जो है ना वो घर का चिराग होता है। जो बेटा होता है ना वो नस्लों को आगे लेके जाता है, वो पीढ़ी दर पीढ़ी को आगे बढ़ाने वाला होता है। तो ये परंपराएं हैं और मान्यताएं जो कि गलत है। क्यों? घर का चिराग बेटा ही होगा, बेटी नहीं होगी। तो इस प्रकार की जो सोच होती है वो भी एक लैंगिक असमानता का कारण बनती है। जागरूकता का अभाव, ठीक है, जागरूकता का भी अभाव नहीं है कि लड़का लड़की एक समान, ठीक है, फिर भी क्यों भेद करे इंसान। तो इस प्रकार की जागरूकता की अभाव भी होती है, खासतौर पे वहाँ जगह जहाँ पे शिक्षा कम होती है, जहाँ पे जागरूकता कम होती है, तो उस प्रकार वहाँ पे लैंगिक असमानताएं ज़्यादा होती हैं। सांस्कृतिक कुप्रथाएं भी हैं, ठीक है। सांस्कृतिक कुप्रथाएं मतलब, सांस्कृतिक कुप्रथाएं मतलब जैसे राजा का जो बड़ा बेटा है वही राजा का राजपाट का उत्तराधिकारी होगा। हालांकि वो चीज़ें अभी नहीं रही, मगर फिर भी समाज में कुछ सांस्कृतिक कुप्रथाएं हैं, ठीक है, कि बेटा ही बड़ा होता है और इसके अलावा भी अरे बेटी बढ़ के क्या करेगी, तो कुछ सांस्कृतिक कुप्रथाएँ भी हैं। और शिक्षा भी है, लोगों को अभी तक शिक्षा से नहीं जुड़े हैं, तो ये मुख्य कारण हो सकते हैं। इनके अंदर आप आसानी से कुछ इसको हेडिंग बना के आप इसके अंदर आप पॉइंट लिख सकते हैं। अब इनको दूर कैसे करेंगे? दूर करने के भी बहुत सारे पॉइंट है। सबसे पहले तो विकसित विचारधारा लानी पड़ेगी, एक अच्छी सोच लानी पड़ेगी और एक कठोर कानून भी लाना पड़ेगा। अगर कोई असमानता करता है, भेदभाव करता है, तो एक कठोर कानून भी लाना पड़ेगा और उसे क्रियान्वित भी करना पड़ेगा, ठीक है, उसे समाज के धरातल पर लागू भी करना पड़ेगा काफ़ी कठ पाबंदी के साथ, और शिक्षा और जागरूकता तो जरूरी है ही। तो दोस्तों इस प्रकार से आप साधारण शब्दों में लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों।
तो लैंगिक असमानता के बारे में बिल्कुल आप लिख सकते हैं इन सारे पॉइंट्स के साथ। एक और पॉइंट रह गया है, वो एजुकेशन टू लिव टुगेदर, मतलब एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था जो साथ रह के सीखने सिखाने की बात करती हो। तो बस इसी से संबंधित प्रश्न पूछेंगे। इस पॉइंट को हम स्किप करते हैं क्योंकि आप आसानी से लिख सकते हैं, जहां तक मेरी उम्मीद है, मैं उम्मीद करता हूं आप आसानी से लिख सकते हैं। जब एग्जाम में आएगा तो बिल्कुल। तो एजुकेशन टू लिव टुगेदर मतलब एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था जो हमें सिखाती होगी हम सबको एक साथ रहना है, और साथ रहना का मतलब हमें हर एक समाज के हर एक वर्ग से, ठीक है, पशु पक्षियों के प्रति भी अपना प्रेम दर्शाएं। तो इस प्रकार से आप इन चीज़ों को समझ के आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को हम यही ख़त्म करेंगे, ठीक है। बहुत ही अच्छे से टॉपिक्स थे जो समाज से रिलेटेड टॉपिक थे, और वो ऐसे टॉपिक थे जिससे आप हमेशा जुड़े हुए हैं, इसके बारे में अपनी विचार रख सकते हैं, इसके विचार इसके बारे में आप अपनी बात कह सकते हैं। तो अगर एग्जाम में आता है तो मैं आशा करता हूँ कि आप आसानी से इसको लिख सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से हम इसी यूनिट को भी ख़त्म मानते हैं। तो आपने देखा हमने तीन दिन में तीन यूनिट ख़त्म करी। वीडियो नंबर वन जिसमें हमने देखा तीनों शैक्षिक तीनों कालीन की शिक्षाओं के बारे में, बौद्धिक कालीन, वैदिक कालीन और मुस्लिम कालीन। दूसरे वीडियो में हमने विस्तृत रूप से देखा आज्ञा पत्र, अठारह सौ तेरह का आज्ञा पत्र, अड़तालीसवीं धारा की व्याख्या, प्राच्य पश्चात विवाद और मैकाले का विवरण पत्र, वुड का घोषणा पत्र, इन सब के बारे में देखा। और इसमें हमने इन चारों पॉइंट्स को थोड़ी सी समझने की कोशिश करी है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह तीन यूनिट आपका ख़त्म हो गया होगा। आ, अच्छे से तैयारी करिए, मेरी तरफ से जो कुछ भी हो, हो बनता है, हो सकता है, मैं आपके लिए करता हूँ। बाकी ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में अपनी राय जरूर दे सकते हैं। वीडियोस को लाइक कर लीजिए, अगर चैनल से आप नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, साथ में घंटी वाले आइकन को भी हिट करिए और चैनल से जुड़ जाइए, अपने दोस्तों से शेयर करिए। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई यूनिट के साथ। फिलहाल आप अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, सेल्फ स्टडी जरूर करिएगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।